नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका हमारे YouTube channel R K education में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं कि अगर आप SSC MTS का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आपको किस प्रकार से आप किस प्रकार से आपका एग्ज़ाम होता है और किस प्रकार से ऑप्शन को चूज किया जाता है। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो पहली बार जो है एग्ज़ाम देने वाले हैं कि SSC MTS का जो है पहली बार जो है वो एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, तो कंप्यूटर किस प्रकार से चलाया जाता है, माउस को किस प्रकार से क्लिक किया जाता है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। चैनल पे नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। हमारे चैनल के माध्यम से आपको बहुत ज़्यादा जानकारी दिया जाता है। तो सर्वप्रथम आपको जैसे ही आप कंप्यूटर जहां पर आपका एग्जाम होगा एग्जाम सेंटर पर जैसे ही जाओगे और वहां पर सभी कुछ जो है आपका बायोमेट्रिक होने के बाद जब अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर बैठोगे, मतलब आप जब कंप्यूटर जहां आपका सिस्टम रहेगा वहां बैठोगे तो कुछ इस प्रकार से फर्स्ट ऑप्शन ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको स्टार्ट बटन ऑप्शन दिखाई देगा, स्टार्ट बटन। तो आपको पहले जो है स्टार्ट बटन पे क्लिक करने के लिए बोला जाएगा। तो यहाँ आपको जो है स्टार्ट बटन पे क्लिक करने के लिए बोला जाएगा, तो क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा, कैंडिडेट कैंडिडेट लॉगिन का ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देगा। कैंडिडेट लॉगिन के ऑप्शन में आपको जो है यहाँ पर आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है। उसके बाद आपको जो है अपना पासवर्ड फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट बटन का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सबमिट बटन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको जो है आपको आपके एडमिट कार्ड में रजिस्ट्रेशन नंबर होगा और पासवर्ड होगा और आपको जो है यहाँ पर जो सबमिट बटन दिखाई देगा, यहाँ से आपको कीबोर्ड से फिल कर देना है। बा, बाकी जो है की कीबोर्ड का कार्य जो है एक ही बार होता है, जो है यहाँ पर आपको रोल नंबर फिल करने के लिए। बाकी आपको कीबोर्ड का कार्य कुछ नहीं है। उसके बाद आपको माउस से सभी कुछ क्लिक करना पड़ता है। तो आपको जो है यहाँ सबमिट बटन से जो है सबमिट बटन पे माउस से क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपको नेक्स्ट ऑप्शन कैंडिडेट डिटेल का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ ओपन होने के बाद आप जो है अपना आपकी पूरी डिटेल ओपन हो जाएगी, आपका नया नेम आप, आपका आ जाएगा, आपकी टाइमिंग किस पाली में आपका जो एग्जाम हो रहा है, आपका डेट, सभी कुछ, आपका रोल नंबर, आपके सभी पूरी इन्फॉर्मेशन आपकी आ जाएगी। आप पूरी इन्फॉर्मेशन आपको चेक कर लेना है कि आप ही की आप अपने ही सिस्टम में बैठे हैं या किसी दूसरे का सिस्टम आप ओपन कर दिए हैं। तो यहाँ पर आपको जो है अपनी पूरी डिटेल जो है चेक कर लेना है, जिससे कि कोई भी गलती ना हो पाए। भाई आप अगर पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। आप आसानी से जो है SSC MTS का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए आप आसानी से जो है एग्ज़ाम क्लियर करके आओगे। तो यहाँ पर आपको जो है यहाँ कन्फर्म का ऑप्शन आपको दिखाई देगा नीचे, तो कन्फर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे तो कैंडिडेट कुछ निर्देश पढ़ने के लिए आता है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही माध्यम से आता है। तो आप अगर हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो हिंदी आपको सिलेक्ट कर लेना है, इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो आप इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेना। जिस भी आप बोर्ड से, आप C B S E board से हैं तो आप इंग्लिश सेलेक्ट करना है। अगर यूपी बोर्ड या हिंदी मीडियम से है तो आपको जो है यहाँ पर जो है आपको हिंदी सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप जिसमें भी जिस लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हैं उसी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको बहुत सारे निर्देश दिया जाता है, तो आप किस प्रकार से आपको क्लिक करना है सभी कुछ यहाँ पर बताया गया है। आप इस निर्देश को पढ़ लेना है, आपको अपने प्रश्न किस प्रकार से करना है। यहाँ पर पूरे निर्देश पढ़ने के बाद आपको जो है माउस बटन से आपको बीच वाली बटन से आपको माउस से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करते ही यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपको ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ आने के बाद आपको जो है यहाँ नीचे आपको यहाँ पर आपको दिखाई देगा, यहाँ पर मैं सहमत हूँ। यहाँ पर आपको पूरी डिटेल आपको पढ़ने के बाद आप स्क्रॉल करते हुए नीचे आओगे तो मैं अनुदेश को पढ़ लिया हूँ और मैं सहमत हूँ। तो यहाँ पर आपको नीचे क्लिक करना है। आपको यहाँ ऑल the best दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ आपको नीचे क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपका जो है नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ से आपका जो है क्वेश्चन भी दिखाई देगा, आपका टाइमिंग भी दिखाई देगा। तो हम यहाँ से जो है अपना जो है क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से आपकी फ़ोटो यहाँ पर दिखाई देगी। उसके बाद आपकी टाइमिंग चलती हुई यहाँ पर दिखाई देगी। उसके बाद यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन होंगे यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिखाई देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ आपको यहाँ एक, एक येलो कलर और एक रेड कलर का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। तो जैसे आपको पहला प्रश्न यहाँ सॉल्व करना है तो पहले प्रश्न को आपको सिलेक्ट कर लेना है। पहला प्रश्न सिलेक्ट करने के बाद आपको पहले जो है प्रश्न को पढ़ना है। आपको प्रश्न पढ़ने के बाद जो भी ऑप्शन आपको सही हो रहा है तो माउस से आपको वहाँ उस ऑप्शन के ऑप्शन में जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको क्लिक ऑप्शन दिखाई देगा तो उस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका जो है क्वेश्चन फिल हो जाएगा, आपका क्वेश्चन फिल हो जाएगा आसानी से। उसके बाद सेव the next question पे क्लिक कर देना है। यहाँ सेव जैसे सेव the next question पे क्लिक करोगे तो आपका क्वेश्चन जो है सेव हो जाएगा और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन ओपन हो जाएगा। तो उसके बाद इसी ऑप्शन ऐसे आप जो है बारी बारी जो है हर एक क्वेश्चन में आपको यही फॉलो करना है। तो उसके बाद यहाँ जैसे कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है तो यहाँ रेड रेड आपको मार्क कर देना, उससे बाद में भी आप सॉल्व कर सकते हो। तो कुछ इसी प्रकार से SSC MTS का एग्जाम होता है भाई। तो आसानी से घर बैठे आप सीख के तभी जाइए। आज की वीडियो में बस।